आप में से कुछ स्टूडेंट्स का सवाल ये था कि UPSC aur PCS mein kya antar hai, इस पर एक वीडियो बनाइए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSC aur PCS के डिफरेंस के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं फुल फॉर्म की। तो पहला जो अंतर है ये फुल फॉर्म का है। यूपीएससी का फुल फॉर्म होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, यानी कि संघ लोक सेवा आयोग। वहीं अगर हम बात करें PCS की, तो PCS का फुल फॉर्म होता है प्रोविंशियल सिविल सर्विस, यानी कि प्रांतीय सिविल सेवा। दूसरा अंतर है यूपीएससी क्या है, एक पब्लिक सर्विस कमीशन है, यानी कि लोक सेवा आयोग है, और ये संघ लोक सेवा आयोग है। देखिए यूपीएससी का एक सेंट्रल लेवल का, यानी कि केंद्र के लेवल का लोक सेवा आयोग है, और यूपीएससी एक सेंट्रल रिक्रूटिंग एजेंसी है, यानी कि जो केंद्र लेवल के, जो सेंट्रल लेवल के एग्जामिनेशंस होते हैं उनको कंडक्ट कराता है। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें PCS की, तो PCS क्या है, एक एग्ज़ाम है, एक परीक्षा है, और ये स्टेट लेवल की सिविल सेवा परीक्षा है। PCS यानी कि प्रोविंशियल सिविल सर्विस, यानी प्रांतीय सिविल सेवा। इसका मतलब ये है राज्य स्तरीय जो सिविल सेवा परीक्षा है उसी को ही PCS कहते हैं। अलग-अलग राज्यों में जो इसका नाम है वो अलग-अलग हो सकता है, यानी कहीं पर इस नाम को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। ठीक है, और PCS का जो एग्ज़ाम होता है इसको राज्य स्तर का, यानी कि स्टेट लेवल का जो पब्लिक सर्विस कमीशन होता है, यानी कि लोक सेवा आयोग होता है। जैसे कि उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में यूपीपीएससी यानी कि Uttar Pradesh public service commission PCS का एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है। इसी तरीके से अलग-अलग स्टेट्स का जो पब्लिक सर्विस कमीशन है वो वहाँ का जो PCS Exam होता है उसको कराता है। तीसरा अंतर यह है कि यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा यानी कि यूपीएससी के द्वारा जो सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम कराया जाता है, इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद आप आईएएस ऑफिसर बन सकते हैं, आईपीएस ऑफिसर बन सकते हैं। इसके अलावा Indian foreign service, Indian forest service और भी कई सारी सेवाएं होती हैं उनमें आप जा सकते हैं, यानी कि इसमें आप जा कर के डीएम बन सकते हैं, एसडीएम बन सकते हैं। इसके अलावा डीसी यानी कि district collector, SP, ambassador, diplomat और आप आईएफएस ऑफिसर की जो अलग-अलग पोस्ट होती है उन पर आप सेलेक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें PCS की, तो PCS का एग्ज़ाम जो होता है इसको स्टेट लेवल का जो लोक सेवा आयोग होता है वो कंडक्ट कराता है। ठीक है, तो PCS Exam क्लियर करने के बाद आप बीडीओ यानी कि ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर बन सकते हैं, आप एसडीएम डिप्टी कलेक्टर बन सकते हैं, डीएसपी बन सकते हैं, एआरटीओ बन सकते हैं, डिप्टी जेलर बन सकते हैं। इसके अलावा और भी कई सारे जो पोस्ट होते हैं उन पर आप सेलेक्ट हो सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि PCS में कौन-कौन से पोस्ट होते हैं, then आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया वीडियो देख लीजिएगा, उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। और अगर आप PCS Exam के बारे में, एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में, योग्यता के बारे में, एज लिमिट के बारे में, मतलब कि हर एक जानकारी चाहते हैं, then दूसरा वीडियो देखिएगा, उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी PCS के बारे में। यूपीएससी के बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, यूपीएससी से रिलेटेड जो वीडियोज़ हैं उनका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देंगे। ठीक है, और आपको ये समझ में आ गया होगा कि इनमें डिफरेंस क्या है। देखिए यूपीएससी क्या है, सेंट्रल रिक्रूटिंग एजेंसी है, यानी कि जो केंद्र स्तर के एग्जामिनेशंस होते हैं उनको कंडक्ट कराता है, और ये पब्लिक सर्विस कमीशन यानी लोक सेवा आयोग है। वहीं PCS क्या है, एक सिविल सेवा परीक्षा है स्टेट लेवल की। ठीक है, I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। वीडियो जानकारी आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें जो कि जानकारी प्राप्त करने में रुचि रखते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। हम आपसे मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।